हेलो स्टूडेंट्स, बेटा हम लोग आज error problam पे डिस्कस करने जा रहे हैं, राइट ना। और आप एक बात ध्यान दीजिएगा, ये जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इलेवेंथ का टॉपिक है, लेकिन बेटा इनके क्वेश्चंस जो हैं, ठीक है, आपको NEET एग्जाम्स में sir, अ, प्राइमरी बेसिस पे मिलते हैं भाई, प्री से, अ, क्वेश्चंस हैं ये, राइट ना। एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। आपको NEET के अलावा sir आपको एनडी एग्जाम्स है, I I T JEE exams है, या एयर फोर्स डिफेंस, किसी भी एग्जाम में अगर आप बैठ रहे हैं बेटा, ठीक है, तो आप लोगों को थोड़ा सा इस वीडियो को अच्छे से देखना चाहिए, ठीक है। आपके लिए सारे क्वेश्चन आसान हो जाएँगे। मैं एक जीरो लेवल से लिख कर चलूँगा इसको, ठीक है, तो आप ध्यान दीजिएगा इसको, ठीक है। इसको हम इनिशियल से उठाएँगे, बिल्कुल इनिशियल से, जीरो लेवल से लेकर चल रहे हैं, ठीक है, चलेगा। बात करते हैं कि sir एरर, राइट ना। सो अगर बेटा मैं आपसे कहूँ कि एरर क्या है, सो हम कहेंगे कि sir जो ट्रू वैल्यू है, राइट ना, और sir जो हमने मेजर किया है उस वैल्यू में जो डिफरेंस है वही एरर है, राइट। सो बेटा इस बात को ध्यान रखेंगे कि एब्सोल्यूट एरर होता है ये, एब्सोल्यूट एरर, निरपेक्ष त्रुटि, राइट ना, निरपेक्ष त्रुटि से कहते हैं बेटा, राइट ना। एब्सोल्यूट एरर, निरपेक्ष त्रुटि क्या होती है? सो हम कहेंगे जनरली जैसे किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को हम ले लें, ठीक है, जैसे हमने बोल दिया डेल आर, राइट ना। सो भाई फिजिकल क्वांटिटी में जो डिफरेंस है भाई ट्रू वैल्यू और मेजरिंग वैल्यू का, वही क्या है हमारे पास sir, एब्सोल्यूट एरर है, ठीक है। अगर हम कहें कि sir हमें रिलेटिव एरर चाहिए, क्या चाहिए? रिलेटिव एरर, रिलेटिव एरर। तो बेटा अगर हम ये कह दें कि sir जो हमारी ट्रू वैल्यू है उसके रेस्पेक्ट में मेरे पास जो एरर है या एब्सोल्यूट एरर है वही क्या होती है भाई, एब्सोल्यूट, अ, रिलेटिव एरर होती है। ध्यान देंगे, absolute error with respect to true value is known as sir relative error, ठीक है। मतलब हम कह सकते हैं कि निरपेक्ष त्रुटि के त्रुटि sir वास्तविक मापन या वास्तविक संख्या या वास्तविक, अ, वैल्यू के सापेक्ष या मान के सापेक्ष जो sir हमारी निरपेक्ष त्रुटि होती है वही हमारी क्या होती है यहाँ पे sir आपेक्षिक त्रुटि होती है, ठीक है। इसको आपेक्षिक त्रुटि बोलते हैं, रिलेटिव आपेक्षिक त्रुटि, ठीक है, आपेक्षिक त्रुटि। अब बेटा ध्यान दीजिएगा, अगर हमारे पास चेंज अपॉन हंड्रेड दिया हुआ है तो इसका मतलब हम अगर चेंज अपॉन हंड्रेड परसेंट दिया हुआ है तो अगर हम परसेंट से मल्टीप्लाई करें तो परसेंटेज चेंज निकाल सकते हैं, या हम कहें कि sir change upon actual with respect, uh, change upon actual है और इसको अगर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें तो परसेंटेज चेंज आ जाता है। तो इस बात को आपने देखा होगा कि यहाँ पे क्वेश्चन आता है परसेंटेज, है ना, एरर, तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा, जब भी परसेंटेज एरर आए तो del R upon R into hundred कर देंगे, तो इस केसेस में हमारे पास क्या आ जाएगा sir, ये परसेंटेज एरर आ जाएगा, ठीक है। तो चलेगा, इसमें हम देखते हैं बेसिकली कि कोई भी वैल्यू हमें दी हुई है, जैसे sir मेरे पास कोई जेड वैल्यू है, राइट, और ये कैसे है sir, दो क्वांटिटी को ऐड करके साथ, ऐड करने के बाद प्राप्त होती है। तो हम देख रहे हैं error in addition, right. So error in addition first point है हमारा, हमने कहा कि sir ये जेड है और इसमें जो एरर आ रहा है वो प्लस माइनस डेल जेड आ रहा है, राइट। तो ये एब्सोल्यूट एरर है मेरे पास, और ये एब्सोल्यूट एरर भाई इन दोनों में भी इतनी इतनी आनी चाहिए sir, A plus minus del A इसकी error plus B plus minus del B इसकी भी एरर आनी चाहिए मेरे पास। पॉइंट क्लियर है। अब अगर मैं यहाँ पे आपसे कहूँ कि sir यहाँ पर जो एरर आई, अगर मैं ए प्लस बी इधर कर दूँ, ठीक है, और यहाँ देखूँ तो plus minus del A plus minus del B, ऐसा ही है। अब एक बात बताइएगा, यहाँ पर एरर अगर दोनों में है तो भाई एरर हमेशा क्या करेगी, एडिशन फॉर्म में चलेगी। ऐसा तो नहीं है एक एरर दूसरी एरर को क्या करे sir, सब्ट्रैक्ट कर दे, घटा दे, ऐसा तो होगा नहीं, राइट ना। सो यहाँ पर इस बात को ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन आपको बार बार आता है कि जो आपकी एरर है, राइट ना, वो मैक्सिमम एरर की फॉर्म में दिया जाता है। तो हम कह सकते हैं फॉर मैक्सिमम एरर, तो मैक्सिमम एरर के लिए del Z absolute error is equal to plus minus क्या बोल सकते हैं sir, del A plus del B, यही होगा कि नहीं होगा। हम चाहें तो इसको हटा दें, भाई ये मैक्सिमम एरर है, राइट ना। तो आपसे बार बार क्वेश्चन जितने भी पूछे जाते हैं वो मैक्सिमम एरर के लिए पूछे जाते हैं, ठीक है। इस बात को आप विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलेगा, जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेता हूँ भाई, आपसे बोला गया है कि sir हमारे पास दो रेजिस्टेंस हैं, sir आर वन है sir fifty plus zero point five, right ना, zero point five, fifty plus minus zero point five पहला रेजिस्टेंस है और दूसरा रेजिस्टेंस है hundred plus minus zero point three, right, ये दिया हुआ है। अब हम चाह रहे हैं कि sir इन दोनों को सी-, सीरीज में कनेक्ट कर दिया जाए। किस में कनेक्ट कर दिया जाए, सीरीज में कनेक्ट करने पर sir इनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा उसमें कितनी एरर होगी, राइट ना, और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा। तो देखिएगा दो क्वेश्चन पूछे हैं या तीन चार क्वेश्चन बना सकते हैं यहाँ से। पहला sir are equivalent कितना होगा इन सीरीज, श्रेणी क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध, पहला क्वेश्चन, राइट। दूसरा question sir absolute error in equivalent, right ना। So absolute error, absolute error है ना, निरपेक्ष त्रुटि या अधिकतम निरपेक्ष त्रुटि, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हमारे पास फिर आ गया sir, relative error, relative error आपेक्षिक त्रुटि, भाई जो ट्रू वैल्यू है उसके सापेक्ष कितनी त्रुटि हो रही है, राइट ना, वही हमसे पूछिए यहाँ पे रिलेटिव एरर। और फोर्थ क्वेश्चन हमसे यहाँ पे पूछ लिया जाता है sir परसेंटेज एरर, राइट ना, परसेंटेज एरर चलेगा। सबसे पहली बात बच्चों ये आप अच्छे से समझते हैं कि यहाँ हमें इस चीज़ को ध्यान देना है कि श्रेणी क्रम में जो प्रतिरोध होते हैं उनका सरतुल्य प्रतिरोध क्या होता है, आपस में जुड़ जाता है। यही है कि नहीं है? सबको अच्छे से क्लियर होगा। श्रेणी क्रम में जो प्रतिरोध होता है वो आपस में जुड़ जाता है, यही कुछ होता है, ठीक है। सर अगर मैं यहाँ पर इन वैल्यूज़ को रख दूँ तो कितनी आ जाएगी, fifty plus zero plus minus zero point five plus hundred plus minus zero point three, right. अब एक बात बताइएगा, यहाँ पे मुझे क्या पूछा है सर, रेजिस्टेंस या इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा है, ठीक है। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा यहाँ पे, R equivalent is equal to भाई जो 50 है 100 के साथ में डायरेक्टली क्या होगी बेटा, ऐड हो जाएगी, तो कितने आ जाएगी 150, ठीक है। प्लस माइनस बेटा इन दोनों एरर्स को आपस में जोड़ दिया जाएगा तो कितना आ जाएगा, 0.8 आ जाएगा। क्या ये मेरे पास आर इक्विवेलेंट आ गया क्या? किसी को डाउट है इसमें थोड़ा सा भी? नहीं ना, चलेगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है sir, absolute error, absolute error पूछी है, ठीक है। अब देखो जरा एब्सोल्यूट एरर मैंने क्या बताया था इससे पहले, अभी देखो इसमें एब्सोल्यूट एरर जो है सर, जो एरर है उसका डायरेक्टली एडिशन ही है, राइट ना। सो ऐड जब होगा तो एडिशन ही होगा। तो इस बात को आप ध्यान दीजिएगा कि जो दूसरा क्वेश्चन हमारा है वो है एब्सोल्यूट एरर, राइट ना, निरपेक्ष त्रुटि। सो sir जब ऐड होगा उस केसेस में निरपेक्ष त्रुटि भी क्या होगी sir, del R is equal to कितनी हो जाएगी सर, सर आपका del R one plus del R two. Directly कितनी है sir पहले वाले की 0.5 और दूसरे वाले की 0.3, तो कितनी आ गई 0.8। कितनी एरर है मेरे पास 0.8। अच्छा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एरर अगर रेजिस्टेंस की यूनिट ओम है तो एरर जो होगी एब्सोल्यूट एरर, राइट ना, उसका भी जो यूनिट होगा, जैसे आर इक्विवेलेंट की यूनिट कितनी है, इतना ओम, राइट ना, रेजिस्टेंस की यूनिट कितनी होती है बेटा, ओम, रेजिस्टेंस की यूनिट ओम है, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा यहाँ पर भी यूनिट क्या आएगी, ओम ही आएगी, ठीक है। अब अगर मुझे यहाँ पे बोला है तो ये मेरे पास एब्सोल्यूट एरर कितनी आ गई, 0.8 ओम हो गई, ठीक है। अब तीसरा नंबर का क्वेश्चन मेरे पास था sir, यहाँ पर था रिलेटिव एरर। तो रिलेटिव एरर जब निकालते हैं तो क्या किया जाता है sir, absolute error upon actual. अब एक बात बताइएगा, एब्सोल्यूट एरर अपॉन यहाँ पे किसमें निकाल रहे हैं absolute error sir, R equivalent में निकाल रहे हैं। सो आर इक्विवेलेंट में अगर आर एब्सोल्यूट एरर निकाली है तो यहाँ देखिएगा आर इक्विवेलेंट की absolute error upon R equivalent, ठीक है। तो भाई कितनी है यहाँ पे, 0.8 है sir, upon sir R equivalent कितना निकला मेरे पास, इस बात को आप ध्यान दीजिएगा। तो देखो बेटा यहाँ पे आर इक्विवेलेंट कितना है, 150 है कि नहीं है भाई, 150 है, तो हम यहाँ पे कितना लिख देंगे sir, 150, राइट ना। ये मेरे पास क्या आ गया sir, ये मेरे पास आ गया एट बाय फिफ्टीन हंड्रेड, क्या आ गया sir. अब देखिएगा यहाँ पर यूनिट क्या आएगी sir, एब्सोल्यूट एरर की कोई यूनिट होगी नहीं होगी, क्यों, क्योंकि ऊपर भी रेजिस्टेंस है नीचे भी रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पे यूनिट लेस होगा, ठीक। अगला अगर मुझसे यहाँ पे पूछ लिया जा पूछ लिया गया फोर्थ नंबर का कि परसेंटेज एरर क्या है sir, राइट ना। सो परसेंटेज एरर क्या होगी sir, del R equivalent upon R equivalent into कितना बेटा हंड्रेड is equal to कितना कर देंगे sir, zero point eight upon one fifty, यही था, इंटू कितना बेटा हंड्रेड। सो भाई इसको एक बार कट करके देख लो कैसे आ जाएगा ये, भाई वन जीरो से वन जीरो कट हो जाएगी, उसके बाद क्या बचा sir, eight by fifteen, right ना, एट बाई फिफ्टीन है, है कि नहीं है भाई, यही बचेगा मेरे पास, एट बाई फिफ्टीन बचेगा। सो निकाल लेते हैं इसको, कितना आ जाएगा, परसेंटेज की फॉर्म में आएगा जो भी आएगा, तो देख लीजिएगा भाई कितना बच जाता है, पंद्रह पाँच पिचहत्तर होता है, सो फाइव फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, सो कितना आ जाएगा फाइव टाइम्स, और फिर अगेन कितना आ जाएगा sir, three times, zero point five three percent आ जाएगा, ठीक है। ये हमारी एरर हो गई इन एडिशन। अब अगर बेटा सब्सट्रैक्शन का केस हो तब, ठीक है, तो दूसरे टाइप में एरर जो हमारे पास है z is equal to A minus B दे रखा है sir मुझे। जब z is equal to A minus B दे रखा है तो बेटा इस केसेस में हमने क्या किया कि भाई हमने एरर निकालनी है, तो एरर निकालनी है तो plus minus del z is equal to इसको कर देंगे sir ए, है ना, और <clears throat> plus minus del A, ठीक है, माइनस बी plus minus del B, यही कुछ होगा। अगर यही होगा देख लेते हैं sir, ए राइट ना minus B plus minus del A minus plus del B, right ना, is equal to कितना आ जाएगा, Z plus minus del Z, ठीक है, चलेगा। तो अब देख लेते हैं बेटा, अगर मैं यहाँ पे, आ, Z is equal to A minus B का ही डिवाइड दे दूँ तब क्या होगा, तो जेड का डिवाइड देने पर यहाँ कितना आ जाएगा बेटा मेरे पास, यहाँ पे आ जाएगा del Z upon Z is equal to, भाई ये कट हो जाएगा, ये इधर कितना बचेगा वन, और इधर कितना बचेगा बेटा ये वन। देखो ए माइनस बी का डिवाइड इधर होगा तो ये कट जाएगा, इसके नीचे ए माइनस बी आ जाएगा, ठीक है। सो कितना आ गया यहाँ पे sir, प्लस माइनस है ना del A upon A minus B minus plus del B upon A minus B, ऐसे ही कुछ होगा, ठीक है। कुल मिला के यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं कि हमें क्या चाहिए sir, यहाँ पर हमें एरर चाहिए थी। क्या चाहिए थी, एरर चाहिए थी, राइट ना। सो अगर हम इसको केवल और केवल एब्सोल्यूट एरर लेना चाह रहे हैं तो एब्सोल्यूट एरर के लिए देखिएगा ये वाला पार्ट तो जेड के बराबर है ही sir, सो ये तो हट गया, तो बचा हुआ पार्ट यही तो बचेगा मेरे पास। अगर यही पार्ट बचा हुआ है तो इस चीज़ को वैसे भी हम यहाँ से देख सकते थे, राइट। सो अगर यही पार्ट बचा हुआ है तो हम कह सकते हैं डेल जेड है ना, और मुझे मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो कितनी आ जाएगी sir, मैक्सिमम वैल्यू के लिए मैंने बताया था ना आपको कि एरर हमेशा क्या होगी बेटा, एरर हमेशा ऐड ही होगी, ठीक है, ठीक। तो इस केसेस में क्या आ जाएगा sir, del del A minus del B plus minus del B, ठीक है। कुल मिला के मेरे पास ये एब्सोल्यूट एरर आ गई। पॉइंट क्लियर है, ये ध्यान रखेंगे। जब भी हम एरर की बात करेंगे हमेशा एरर को ऐड करेंगे। एक क्वेश्चन देख लेते हैं, जैसे आपको क्वेश्चन दिया कि sir बॉइलिंग ऑफ वाटर है, राइट ना, और the temperature of water आपको दिया है, the temperature of water भाई थीटा वन दिया हुआ है, कितना दिया है, thirty plus minus zero point five degree Celsius, और फाइनल जो बोल्ट आपका टेम्परेचर हो गया है वो हो गया है fifty plus minus zero point seven या जीरो पॉइंट वन कर लेते हैं सेवन की जगह, ठीक है, वन कर लेते हैं डिग्री, ठीक है। आपसे बोला है कि sir how much temperature increase, कितना तापमान बढ़ गया है, तो हम क्या करेंगे, फाइनल में से इनिशियल को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सो डेल थीटा राइट ना is equal to theta two minus theta one कर देंगे बेटा। तो इस केसेस में क्या होगा sir, ये होगा fifty plus minus zero point five minus minus thirty plus minus, भाई वन है यहाँ पे, कितना है बेटा, वन है, ठीक है, तो इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद देखिएगा, इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये कितना है, प्लस फिफ्टी था ना बेटा, भाई सेकंड वाला फिफ्टी है थीटा टू, सो ये आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है, प्लस माइनस, तो इन दोनों को ऐड करो, प्लस माइनस दोनों को ऐड करो तो zero point six degree Celsius. Sir कितना बढ़ गया, ठीक है, इतना, ठीक है, इतना बढ़ गया। एरर कितनी आई, जीरो पॉइंट सिक्स आई, ठीक है। तो इस चीज़ को आप विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे कि टेम्परेचर कितना राइज कर गया मेरा, twenty degree plus minus zero point six degree Celsius. Point clear है। नेक्स्ट, अगर इसमें फिर अगर हम आगे चलते हैं बेटा, सो आपको फिर क्वेश्चन दिया जाता है किसमें, sir Z is equal to multiplication की फॉर्म में ए बी, अगर इस टाइप का दिया हो, ठीक है, ये थर्ड टाइप है। तो बेटा हम थर्ड टाइप में जब भी देखेंगे तो देखिएगा दो तरीके हैं इस क्वेश्चन को करने के, या तो हम यहाँ पे लॉग ले लें, राइट ना, log del Z is equal to log A plus log B हो जाएगा ये लॉग लेने पर, दोनों मल्टीप्लिकेशन वाले या प्रोडक्ट वाले क्या होते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। अब बेटा अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट कर दें तो ये आएगा del Z upon Z is equal to कितना आ जाएगा बेटा, del A upon A plus del B upon B. Sir ये यहाँ से डायरेक्टली मुझे एब्सोल्यूट एरर मिल गई, अगर मुझे यहाँ वो रिलेटिव एरर मिल गई, अगर बेटा मुझे यहाँ से एब्सोल्यूट एरर चाहिए तो हम इधर मल्टीप्लाई कर देंगे बेटा, कितना आ जाएगा, del A by A plus del B by B. अगर आपको बेटा इस टाइप से करना है कि नहीं सर इसको जनरल मेथड से कराइएगा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे जेड प्लस माइनस जेड कर देंगे और इस केसेस में A plus minus del A into B plus minus del B कर देंगे और आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे। जो लास्ट वाला पॉइंट हमारे पास आएगा sir del A dot del B, ये निग्लिजिबल होगा, इसको हम हटा देंगे, राइट ना, हटा देंगे और इसको सॉल्यूशन हमारे पास आ जाएगा आसानी से, ठीक है, चलेगा चलेगा। अब यहाँ ध्यान दें इस वाले क्वेश्चन में, इस टाइप के क्वेश्चन जैसे आपको कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि सर जो हमारा वोल्टेज है वो कितना होता है, V is equal to R I, right ना। अगर V is equal to R I की फॉर्म में क्वेश्चन दे दिया जाए, जैसे Ohm's law, V is equal to क्या होता है बेटा, आर आई होता है, राइट ना। उसने बोला कि सर रेजिस्टेंस में फाइव परसेंट का सर चेंजेस है और करंट में टू परसेंटेज का चेंजेस है, तब वोल्टेज में कितने परसेंट का चेंजेस आएगा। तो इस केसेस में देखिएगा हम बोलेंगे परसेंटेज एरर पूछ लेगा, ठीक है, कितना दे रखा है, इतना है, ध्यान दें इस बात को sir. Error in resistance five percent, error in current two percent, then determine the absolute error या परसेंटेज एरर इन वोल्टेज, ये हमसे पूछा है, ठीक है। तो बताइएगा ये कैसे हैं आपस में सर, मल्टीप्लाई में है, अगर ये मल्टीप्लाई में है तो इस केसेस में हम क्या करेंगे, इसको देखिएगा, इसको लिख सकते हैं del V upon V, right ना, is equal to कितना हो सकता है sir, del R upon R प्लस इसको क्या लिख सकते हैं sir, del I upon I, यही होगा। अगर ऐसा है और अगर ये मुझे परसेंटेज में एरर पूछ रहा है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे बोथ साइड में, इधर भी कर देंगे और इधर भी कर देंगे। अब देखो वैल्यूज़ को जरा ध्यान दो, उसने क्या बोला sir, रिलेटिव एरर रेजिस्टेंस कितना है, देखिए क्या गिवन है, गिवन क्या है बेटा, relative error, absolute error given नहीं है, एब्सोल्यूट एरर गिवन होगी तो सर इसे इनिशियल वैल्यूज़ भी देनी पड़ेंगी, राइट ना, या ट्रू वैल्यूज़ भी इसको साथ साथ में देनी पड़ेंगी। तो देखो कितना आ गया यहाँ पे, ये ये वैल्यू कितनी दी है मुझे, फाइव परसेंट, ठीक है, ये वैल्यू कितनी दी है मुझे यहाँ पे, टू परसेंट, सो डायरेक्टली कितना आ गया sir answer, seven percent. Answer clear है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम आगे चलते हैं तो फिर हम यहाँ पे देखते हैं कि अगर हमें जो फोर्थ टाइप की सर एरर के लिए क्वेश्चन आता है वो आता है sir Z is equal to A by B, sir divide की फॉर्म में। जब डिवाइड की फॉर्म में क्वेश्चन आए तो देखिएगा अगर हम इसको ऐसे ही करें plus minus del Z is equal to A plus minus del A upon B plus minus del B, ठीक है बेटा, इसको सॉल्व करते हैं, ए प्लस माइनस, ठीक है बेटा, मैंने क्या किया कि यहाँ पर ध्यान दो, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पर ए को कॉमन ले ले रहा हूँ, ए को कॉमन लेने पर मेरे पास आ जाएगा डेल ए अपॉन ए, ठीक है, divided by B plus minus del B upon B, ये आ जाएगा, ठीक है। अगर ये आ गया मेरे पास तो देखिएगा मैंने क्या किया कि बोथ साइड में z is equal to A by B का डिवाइड दे दिया। तो बोथ साइड में z is equal to A by B का डिवाइड देंगे तो जब यहाँ पे z का डिवाइड होगा तो ये वन हो जाएगा, प्लस माइनस यहाँ पे डिवाइड होगा तो कितना होगा z का, डेल z upon z आ जाएगा। तो भाई ये z side इधर डिवाइड हो गई, ए बाई बी साइड इधर डिवाइड होगी। तो देखो ए बाई बी साइड, तो ए बाई बी ये है, तो इसमें जब हम ए बाई बी का डिवाइड देंगे तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे, ठीक है। तो बचेगा क्या मेरे पास sir, one plus del A upon A, यही बचा। अच्छा एक बात बताइएगा, जब ये डिनोमिनेटर में है, नीचे है, हर के अंदर है, तो इस केस में इसकी पावर वन है, जब ये अपर साइड में जाएगा तो माइनस वन हो जाएगी, तो हम इसको अपर साइड में ले जाते हैं, वन प्लस, है ना, one plus del B by B power कितनी, माइनस वन। अब बेटा इस बात को आप विशेष तौर पे ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर मैं इसको ओपन करता हूँ पहले, किससे सर, बाइनोमियल से, राइट ना, द्विपद प्रमेय से। तो जब द्विपद प्रमेय से हम लोगों ने वही शुरुआत में हम लोगों ने कई बार द्विपद प्रमेय को अच्छे से पढ़ा है, तो आप ध्यान दीजिएगा, घबराना नहीं है। द्विपद प्रमेय से जब आप करेंगे तो del A by A इधर क्या आ जाएगा? वन माइनस प्लस, क्योंकि माइनस का मल्टीप्लाई हो जाएगा इस साइड में, देखिएगा ये जो होता है इधर डिवाइड हो जाता, मल्टीप्लाई हो जाता है इधर, तो डेल बी बाय बी ये होगा बेटा, और इधर क्या आ जाएगा? Plus minus del Z by Z. अब देखो जरा इसको मल्टीप्लाई करो आपस में, तो वन का वन से आएगा तो वन आएगा, ठीक है, तो वन वन से इधर कट जाएगा कि नहीं कटेगा भाई, दोनों वन आपस में कट जाएँगे, तो del A by A plus del B by B, और एक और फाइनल आएगा del A by A into del B by B. भाई डेल ए डेल बी क्या होंगे sir, स्मॉल है, और जब मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा sir, और स्मॉल हो जाएँगे, तो निग्लिजिबल कंडीशन में चला जाएगा। That's why हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ पे लिख सकते हैं, देखो मैं एक बार और प्रॉपर लिख दे रहा हूँ, प्लस माइनस कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। क्या आ जाएगा यहाँ पे, आ, ये है मेरे पास del Z upon Z is equal to one plus minus del A by A plus del B by B plus del A by A into del B by B. बेटा ये कैसी क्वांटिटी है, निग्लिजिबल है, है ना, इसको हम निग्लिजिबल कर देते हैं, क्योंकि भाई देखिएगा 0.1 मल्टीप्लाई बाय 0.1 कितना होगा sir, zero point zero zero one ऐसा आएगा, ठीक है। तो भाई निग्लिजिबल और, और छोटा हो जाएगा, that's why हम देखेंगे कि ये दोनों आपस में यहाँ से हट जाएँगे, तो यहाँ क्या बचा मेरे पास, del Z upon Z, absolute error आ गया del A by A plus minus, right ना, plus minus del B by B plus minus, <clears throat> ऐसा ही कुछ है भाई। यहाँ पे मैक्सिमम चाहिए हमें, four maximum, so four maximum क्या होगा sir, del Z by Z is equal to, भाई एरर जो है हमेशा ऐड होती है del A by A plus del B by B, ठीक है, और इसके बाहर हम चाहें तो प्लस माइनस प्रॉपर लिख सकते हैं, ठीक है। यही आ गया मेरे पास, पॉइंट क्लियर है। अब देखिएगा सेम टाइप का क्वेश्चन जो है मैंने अभी कराया ये वाला, यही वाला क्वेश्चन अगर मुझे ये दे देता कि sir इसके वोल्टेज में sir फाइव परसेंटेज का चेंजेस है और रेजिस्टेंस करंट में sir टू परसेंटेज का चेंजेस है, तब sir इसके रेजिस्टेंस में कितना चेंजेस आएगा, तो वो हम देख लेते हैं इस पर। देखो एक एग्जांपल हम यहाँ ले लेते हैं, बड़ा प्यारा एग्जांपल है sir. V is equal to क्या होता है, आर आई होता है ओम्स लॉ के according. So R is equal to क्या होगा बेटा, we upon आई होगा। Are is equal to क्या होगा बेटा, we upon आई होगा, ठीक है। और हमें यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं, कैसे दी हुई हैं देख लो ज़रा। उसने बोला कि sir परसेंटेज चेंज, चेंज या एरर है ना कितना है, परसेंटेज एरर इन we कितना है sir, फाइव परसेंट है, ठीक है। परसेंटेज एरर इन I current कितना है sir? टू परसेंट है, राइट। तो इस केसेस में sir रेजिस्टेंस में परसेंटेज एरर कितना आएगा, तो देखिएगा del R upon R is equal to, बेटा ऊपर है अपर साइड वाला है तो डेल वी बाय we, और मैंने क्या बताया जब ये नीचे से ऊपर जाएगा तो नेगेटिव होगा, लेकिन नेगेटिव हम क्या करते हैं जब मल्टीप्लाई करते हैं ये नीचे से ऊपर जाएगा, राइट ना, उस केसेस में जब हम देखते हैं कि sir एरर एरर आनी है तो एरर हमेशा ऐड होती है, that's why यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे प्लस ही आ जाएगा, राइट ना। सो कितना आ जाएगा डेल आई अपॉन आई, तो कितना हो जाएगा बेटा ये एरर मेरे पास, ये एरर आ जाएगा five percent plus two percent is equal to seven percent, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब फिफ्थ टाइप और देखेंगे। फिफ्थ टाइप में अगर आप ध्यान दें तो फिफ्थ टाइप जो है, जैसे z is equal to दे रखा है sir ए की पावर n, ठीक है। अब आपसे एरर पूछ लिया तो यहाँ पे एरर मुझे निकालना है, तो देखिएगा एरर कैसे निकालेंगे यहाँ पे। सो एरर निकालने का वही तरीका है, या तो हम लॉग ले लें तो लॉग लेके z upon z is equal to यहाँ से क्या आ जाएगा n del A by A आ जाएगा, डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो पावर होती है उतने ही टाइम्स sir एब्सोल्यूट एरर होती है, ठीक है। यहाँ से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन अगर हमें दिया हो तो हम निकाल सकते हैं। अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आता है, ठीक है, उसको देखेंगे। भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रेजिस्टेंस का क्वेश्चन आता है, ठीक है। रेजिस्टेंस का क्वेश्चन जो है आपको sir दो रेजिस्टेंस दिए जाएँगे और आपको पैरेलल या सीरीज की फॉर्म में आपसे एब्सोल्यूट एरर पूछ सकता है, राइट ना, या sir परसेंटेज एरर पूछ सकता है, ठीक है, या sir आपसे पूछ सकता है कि इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा। ये चीज़ें हमसे पूछी जाती हैं। तो देखो हमें एक क्वेश्चन दिया हुआ है, गिवन है, क्या क्वेश्चन दिया है, गिवन क्वेश्चन है sir R one is equal to दिया हुआ है हंड्रेड, ठीक है, plus minus five, plus minus five, ठीक है, ohm. Okay sir R two is equal to आपको दिया है टू हंड्रेड, ठीक है, प्लस माइनस थ्री ओम। इस टाइप का एक क्वेश्चन आपको दिया हुआ है और यहाँ आपसे पूछा है sir connect in parallel, right ना, connect in parallel then R equivalent क्या होगा ये पूछा है, और sir परसेंटेज एरर पूछा है, क्या आर इक्विवेलेंट में जो परसेंटेज एरर है वो पूछी है। दोनों चीज़ें आपसे पूछी गई हैं यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहली बात तो बच्चा आपको अच्छे से याद होना चाहिए कि जब भी हम दो रेजिस्टेंस को sir पैरेलल में लगाते हैं तो sir रेसिप्रोकल की फॉर्म में इनका क्या आता है sir, रेजिस्टेंस आता है one upon R one plus one upon R two, इस टाइप से ही आता है कि नहीं, ठीक है, यही आता है, ठीक है। अब हमसे पूछा है sir परसेंटेज एरर, ठीक है। अच्छा, सबसे पहली बात ये होती है, अगर मैं इसको पलट दूं एक बार को तो मैं बोलूँगा आर इक्विवेलेंट का power minus one is equal to R equivalent, वो आर वन की power minus one plus R equivalent two की पावर माइनस वन, ऐसे ही कुछ होगा। अब इसको सिंपली अगर मैं बेटा क्या करता हूँ, इसको डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ या ठीक है, तो इसको डिफ्रेंशिएट करने पर हमें क्या मिलेगा यहाँ पे sir, ये आएगा del R one upon R equivalent या del R equivalent upon R equivalent, ठीक है, माइनस इधर आ जाएगा क्योंकि माइनस था, ठीक है, ठीक। दूसरा इसका भी कितना आ जाएगा बेटा मेरे पास, del R one upon R one आ जाएगा, माइनस आएगा, फिर इसका भी माइनस आएगा, del R two upon R two, ऐसे ही कुछ आएगा। अगर मैं माइनस का थ्रू आउट डिवाइड दे दूं तो क्या आ जाएगा, R equivalent is equal to मेरे पास आ जाएगा। <clears throat> अच्छा, एक और चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर स्क्वायर होगा भाई, नेगेटिव में है वैल्यू, जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो स्क्वायर आ जाएगा, तो R equivalent square, R equivalent square और इधर आर वन are to का स्क्वायर, ऐसा ही कुछ आएगा। तो इस केसेस में मेरे पास का क्या आ गया बेटा, ये आर इक्विवेलेंट का square is equal to del R one upon R one square plus del R two upon R two का स्क्वायर, यही आ गया मेरे पास, राइट। अब सबसे पहली बात कि अगर मुझे इन दोनों को sir आ, इस केसेस में जोड़ना है, ठीक है, तो ये भाई पैरेलल के केस में ये आर इक्विवेलेंट होगा और ये इसका sir एब्सोल्यूट एरर होगी, ठीक है। सो आर स्क्वायर दे रखा है, अगर स्क्वायर को मैं हटा दूं, उधर पहुंचा दूं, तो sir एब्सोल्यूट एरर आ जाएगी। अगर केवल आर इक्विवेलेंट को इधर रखूं और एक आर इक्विवेलेंट को उधर ले जाऊं तो sir रिलेटिव एरर आ जाएगी। और अगर मैं हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है, रिलेटिव एरर में, तो परसेंटेज एरर आ जाएगी। तो पहला जो क्वेश्चन है उसको हम क्लियर करते हैं। पहले क्वेश्चन में sir R equivalent is equal to कितना आएगा मेरे पास, सो ये आ जाएगा R one R two upon R one plus R two. So देखिए जो वैल्यू दे रखी है आपकी कितनी है, hundred into two hundred upon कितना आ जाएगा बेटा, थ्री हंड्रेड। दैट्स वाई ये कितनी वैल्यू मेरे पास आ गई। सो मैं ये देखूंगा कि R equivalent is equal to आ गया two hundred divided by three, that's why हम कह सकते हैं सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन, ठीक है, ओम sir ये हमारे पास आर इक्विवेलेंट आ गया, ठीक है। अब जो भी हमारे पास आर इक्विवेलेंट है, ठीक है, ये केवल किस साइड का आया है, जो मेन साइड है, राइट ना, एरर साइड का भी नहीं आया। तो एरर साइड का आर यहाँ से हम क्या लेके आएंगे पहले sir, del R equivalent लेके आएंगे, ठीक है, तो डेल आर इक्विवेलेंट उधर से लेके आएंगे, चलेगा। आगे चलते हैं।
सो, मेरे पास R del R equivalent right ना? आर इक्विवेलेंट कितना आया sir? Two hundred by three का स्क्वायर is equal to इधर कितना आया? सो, कितना है बेटा? देखो फाइव है पहले केसेस में। सो, ये आ गया फाइव अपॉन कितना है? हंड्रेड का स्क्वायर प्लस ये कितना है? Three R del R two three upon two hundred का स्क्वायर। ऐसा ही कुछ है? क्लियर है? अगर ऐसे ही कुछ है तो देखिएगा मुझे सबसे पहले निकालना है sir del R equivalent right ना? चलेगा डेल आर इक्विवेलेंट हम निकाल लेते हैं, ठीक है? तो डेल आर इक्विवेलेंट निकालें, सो कितना आ जाएगा? Two hundred divided by three का स्क्वायर इधर आ जाएगा और ये कितना है? तो देखिएगा यहाँ ये फाइव है और यहाँ हंड्रेड है का स्क्वायर है, ओके फाइन। अगर आप ध्यान दो, मैं टू का मल्टीप्लाई, वो फोर का मल्टीप्लाई ऊपर करूँ और फोर का नीचे करूँ तो ये टू बन के अंदर चला जाएगा, मतलब टू हंड्रेड हो जाएगा। सो यहाँ ध्यान देंगे कि इसको हम टू हंड्रेड कब कर सकते हैं बेटा, जब हम यहाँ पे फोर का मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ओके फाइन। ये थ्री अपॉन टू हंड्रेड का स्क्वायर। अब ये पता है क्यों किया हमने ऐसा? ऐसा इसीलिए किया कि ऊपर हमने देखा कि हंड्रेड टू हंड्रेड का स्क्वायर है तो ये भी तो स्क्वायर आपस में कट हो जाएंगे बेटा। जब ये स्क्वायर आपस में कट हो जाएंगे तो यहाँ से कितना बचा, वन बाई नाइन इंटू ये कितना बचा sir ट्वेंटी प्लस ये कितना बचा थ्री, यही कुछ है। चलिएगा कर लेते हैं इसका सॉल्यूशन। कितना आ गया sir twenty three by nine, value आ गई sir टू पॉइंट कितना, कितने बार जाएगा ट्वेंटी थ्री में नाइन का divide sir two point five, ऐसे ही कुछ जाएगा, तो two point five ohm sir del R absolute equivalent आ गया मेरे पास। इसीलिए मैं कह सकता हूँ कि जो sir मेरे पास रेजिस्टेंस आया आर इक्विवेलेंट वो कितना आ गया sixty seven point seven plus two point five ohm. एक क्वेश्चन तो यहाँ क्लियर हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा उसने, दूसरा क्वेश्चन पूछा है del R equivalent upon R equivalent, ठीक है, निकाल लेते हैं इसको भी। कितना निकला था मेरे पास sir twenty three by nine, ठीक है, और ट्वेंटी थ्री बाई नाइन है, आर इक्विवेलेंट का डिवाइड देना है तो आर इक्विवेलेंट कितना था मेरे पास टू हंड्रेड बाई थ्री, दे लो डिवाइड, कितना आ जाएगा थ्री, और ये टू हंड्रेड मतलब नीचे आ जाएगा ट्वेंटी थ्री डिवाइडेड बाय कितना है टू हंड्रेड इंटू थ्री। अब देखिएगा परसेंटेज एरर में पूछेगा तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे, नहीं पूछेगा तो हम लिख देंगे भाई एब्सोल्यूट एरर कितना हो गया, तो एब्सोल्यूट एरर हो गया बेटा मेरे पास सिक्स हंड्रेड है ना, del R equivalent upon R equivalent, ठीक है। और परसेंट पूछेगा तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे, सो परसेंटेज एरर कितना आ गया? Twenty three divided by six, hundred से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ये? थ्री पॉइंट फोर है ना, कितना बचेगा? फाइव, ठीक है, तो कितना हो जाएगा बेटा ये? एट टाइम्स, एट टाइम्स चला जाएगा, ठीक है, एट टाइम्स, ठीक है, आ गया बेटा परसेंट में, क्लियर है, थैंक यू।